आज हम इस सेशन में एनेट डेरिवेटिव आफ इनी फॉंशन फाइंड आट करेंगे इसके पहले का जो टॉपिक था मैंने इसमें सक्सेसिट डेरिवेटिव टोटली क्लियर कर दिया था आप लोग को काफी चीजी सब्सक्राइए होंगी उसी की बेस पे एनेट डेरिवेट हम फाइंड आट करना सिखेंगे और यह काफी इंपॉर्टेंट है कि इसके बेस पर आगे हम लेवनी सिर्म भी देखेंगे जो कि हमारा आगे का टॉपिक रहेगा तो यह सारी चीजी हम देखेंगे तो एने टेरिवेटिव क्या जाता है इसका अच्छल में कॉंसेट क्या ह और इसमें तक्रिबें तक्रिबें मैं आपको 8 किसे बताँगा जो कि special cases रहेंगे जिसका हम questions में directly use भी कर सकते हैं जिससे में टाइम की saving हो सकती है आए देखते हैं सबसे पहले हम theory देखेंगे अगर theory की बात करें theory इसकी जो पहले का session मैंने कराया था theory उसी की base पर है कि मैंने जब कोई function y कुछ to fx given रहता था इसको अगर first time derivative मतलब first derivative find out करते थे या फिर इसको differentiate अगर one time करते थे तो इसको आफ y1 करते थे हैं तो d d x of f of x कर लेते हो या फिर इसको आफ d d x y इसको आफ लिखते थे इसी तरी के से वाइटू find out करते थे आप लोग वाइटू का मतलब है यह चीज कुछ ऐसा रहेगा d d x of dy over dx इसको आफ चाहें तो इसको ऐसे मिली सकते थे इसी की तरह अगर आफ इसका एनफ डेरिवेटिव फैंड आउट करो इसकी मैं बहुत ज़्यादा डीप में थे औरी नहीं जा रहा है क्योंकि इसके बारे में मैंने डिफ्रेंट इस डिफ्रेंशेशन और फर्स्ट अडर डेरिवेटिव फैंड फोर्थ आपको जितने डे मैं आपको एनफ डेरिवेटिव एक्चल में कैसे इसको मैसमेटिकल में लिखते हैं कि थेरी तो बिल्कुल सेम है तो इसमे थेरी बहुत जादा मुझे इस प्लेन करने की जरूरत मुझे नहीं लग रही है आए देखते हैं और अनफ के लिए अगर लिखा जाए जाए कि फिर इसको लिखने यह कहा है तरीका में आपको दिखाता है यवन लिखो, इसको चाहिए, तो आप ऐसा लिख सकते हो, जहाँ पर D आपको पता है, इसके पहले वाले सिचिन में, डिसस की आपने में, D का मतलब डिडियो आफ एक्स, इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं, इस सब का मतलब एक है, लिखने का एक तरीका है, तो अगर मैं आपसे कहा हूं अने डिफिरेंशियल कोफिसेंट आफ वाई लिखना होगा तो क्या होगा तो यह सारे इसके मैजमेटिकर नूटेशन है या फिस सिंबल आप बोल सकते हो एने डरिवुटिवाट करने के लिए तो आप इन्मी से कोई भी उच कर सकते हो ठीक है इसमें अब कोई किसी क है नो रिजल्ट जो भी है उससे हम बात करेंगे जो कि स्टेंडर्ड रिजल्ट हम कहते हैं इसको तो यह बिल्कुल आपको याद रहेगा तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा ठीक है यह चीज़े बिल्कुल जैदा ऐसा नहीं कि आप करनी सकते हैं क्योंकि आप इसको मैं कुछ किक्षिन में लोंगा और उसी को मैं सॉल करके पहले तो य सब्सक्राओं करूंगा तो पहले हेicular किलो। यतिति अच्छेंग को कि अब देखें मैंने पाले य इंटिया है व्यिंट आपक dóna क्वैं फनकल्सट ब्ले है है कि कुछे नहीं है यह आपको कुछ केसे हैं हमने का इफ वाई कुछ तो ए एक्स प्लस बी पावर आप एम लगा लो ठीक है अब दो हमें इसका आपको बताना है दिन फाइंड एनस डेविटां ठीक है तो सबसे पहले करने के लिए पहले आप इसको मैं आप इसके स्टर्टिंग से तो पहले आपको पता है अगर आप वाई वन मतलब फॉस्स और डेरिविटिव यह फाइंड आट करोगे तो एक्स प्लस बी लिखोगे यह तो आप लिखोगे एक्स टुद पावर एन की दरस को ट्रीट करोगे तो यह एम माइनस हो जाए और आप एम को यह सब्सक्राइब अब इसको बहुत जाए तो आप यह फिर ने लिखते से तो आप में अब लिखोगे ऐस प्लस बी में अब इसको जिब डिफरेंशियेट करोगे तो बी वाले टर्म का तो यह निमेरिकल वैलू है तो जीरो हो जाएगा ए और एक्समे एक्स के रिस्पें करो ! यहां पर दूबारा से यहां पर बचएगा इंटू ए करो तो एपर two था तो यहां पर two minus हो रहा है यह जो पावर है इसके उपर यह क्या आ रहा है, टू आ रहा है, ठीक है, और दो ट्रेम्स में देखो, यहाँ पर टू है, तो M, M-1 आ रहा है, मतलब इसे एक कम है, इसे एक कम है, अगर इसी के बेस पे, मैं बहुत जाज़ा चीज़े लिखने के थी, थर्ड, फॉर्थ मैं नहीं लिख रहा अगर Y-1 लिखा जाए, N-th लिखा जाए, आप लिखो के M, M-1, M-2, ऐसे करते हो जाओ के, जितना रहता है, उससे कम रहेगा, ठीक है, तो M-N प्लस E करेट करो, तो अगर देखा हम हो जाएगा, तो A-X प्लस B, इसको आप पॉस्ट करके खुश सी लखिएगा, तो A हो जा यहाँ पर N-th लिखता, तो N-th होता है, यहाँ पर 2 था, तो 2-th हो था, और यह की power क्या हो जाएगा, N हो जाएगा, ठीक है, तो N के लिए हमने लिख लिख लिया, और यह आप कुछ pattern, एक या दो term का differentiation करने को बाएद आप pattern decide खुश से कर सकते हैं, और उन्ही pattern के base पर चीज इस सरीके से मैं अगर आप से कह दूँ, कुछ particular way में अगर आप लिखो क्या हो जाएगा, अगर हमने कह दिया, यह कुछ ऐसा हो, AX plus B, whole to the power minus 1, और फिर आप M ही कर सकतो, कोई इसमे issues नहीं है, यह हमने बसरते हैं कियाद रखिएगा, M positive integer होना चाहिए, तो इस इसको अगर ह टीजर अगर हमने जूम कर लिया, तो कुछ इसको लिखो के तो कुछ ऐसा आएगा ही, यह factorial M, जो मैंने पिछे इसको describe किया, उस ही के base मैं लिख रहा हूँ, मैं कुछ नया नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, और यहां पर कहा जाए, A to the power N, और आपका AX plus B तो रहे गई रहे और इस सारी वीडियो को pause करीगा, और इसको खुछ से कुछ से कुछ करीगा कि इसके power क्या आएगा, यहां पर power क्या आएगा, M minus N आएगा, ठीक है, तो यह इसको लिखने का तरीका है, अगर आपको चीजी समझ में आ रहे हैं, तो आप सीजो को pause कर करके, खुछ से solve करने के कोशिस करिएगा, जिससे आपको confidence boost होगा, ठीक है, तो इसमें कुछ एक और किस दो किस्ट पर लेते हैं, क्योंकि वीडियो कई पार्ट में बनीगा तो लंबा बहुत जादा वीडियो हो जाएगा, तो सिकेंड वाले मैं कुछ ऐसा function ले रहा हूँ है, किन वाले क्लियर में जिसमें किया, if y cos e to the power ax, आपको ns derivative find out करना है, first derivative find out करो, क्या हो जाएगा, a a अब का तो आई हो जाएगा, e to the power ax रहेगा, x इसका multiple है, जब differentiation करोगा तो x का 1 यहाँ पर आ जाएगा, y to find out करोगा, a square हो जाएगा, e to the power ax हो जाएगा, y3 find out करोगा तो aq हो जाएगा, e to the power ax ह यह पर नहीं रहता है यह अगर इसमें हम वाइए न के लिए बात करेंगे इसके बेस परोड करिये क्या हो जाएगा यह डेरिवेट टू ए टू पाउर एंड यह ऐसे करो कुछ होगा है इंजनरल में बात कर रहा हूं यह इंजनरल आप करो गए तो इसमें अगर आप आप अगर सिंप्लिफाइट करके लिए तो क्या हो जाए इसी तरीके से सिमिलर्ली इसी की बेस पर बेस पर एक मैं आपको आप अगर सिमिलर्ली लिखा जाए मैं अगर इसी की बेस पर और आपको पैटरन मता दूँ यह आप खुछ से ट्राइ करिएगा आइटिंक आप लोग कर भी लोगे अगर मैंने कहाई यह चीज अगर लॉग के फॉर्म में कर लिखा हो मगार इसीशन करना हो आप खुछ से करिए आप लोग करियेगा और इसका जो सब्सक्राइब करसकते हैं तो यह चीज बिलकूल इसी के बेस पर होना है जो कि सेकनल वाले ग्ला इसको बता दिया को तो इसके बाद के वीडियो में मैं 4, 5, 6 जो भी चीजे हैं आगे के पार्ट बच्चे में वह कवर करूंगा और आगे के वीडियो में इनके हेल्फ से मैं कुछ और आपको पैटन बताऊंगा जो कि आपके एक्जाम के पॉइंट आवे से इस वेरी इंपॉर्टेंट और इस सब चीजों का यूज आप ड्रक्ली करोगे तो आपका टाइम तो रहा सा कंजूम जो होता है वो बच सकता है और यह से रहेगा ठीक है तो थैंक यू सो मुच वर वाचिंग दीस सी यू नेस्ट वीडियो और बेस्ट आप